तो स्टूडेंट्स जा हमने फोटो एलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे पढ़ाई की तो हमने नोटिस किया कि दैवर रेंजेस ऑफ काइनेटिक एनरजी यह से लूँ यह हमारा एपरेटर्स था कॉर्ड्स विंडो थी लाइट गिरती और इलेक्ट्रोंज आते हैं और यह पूरा एपरेटर्स हमारा था माइक्रो एम मीटर लगाया है आपने यह वोल्ट मीटर है अलग अलग वोल्ट जिस पर हमने पूरी स्टडी की यह रियो स्टाट था इस वस पूट टू जीरो वोल्ट यह पूरा रिजिन नेगेटिफ यह पूरा रिजिन पॉजिटिफ तो मैंने आपसे बार बार यह बोला कि हमारा जो करेंट है सपोज हम कोई इंटेंस्टी लेते हैं एकदम जीरो नहीं हुआ एकदम जीरो नहीं हुआ इसका मतलब वराइटी ऑफ काइनेटिक एनरजीज वी वर गेटिंग वाटवर दे एलेक्ट्रों वर एमिटिंग अलग-अलग अलग अलग काइनेटिक एनरजीज थी रेंजिंग फॉर्म जीरो तो मैक्सिमुम जीरो निकलते ही हैं जस्त निकल गए हैं और आगे नहीं बढ़ पाए और उनको आगे ले जाने के लिए यहां पर पॉजिटिव पॉटेंशिल करने पड़ती है मैक्सिम काइनेटिक एनरजी कौन सी है जो वर्क फंक्शन को अवर कम करने के बाद काफी अच्छी खासी एनरजी से भाहर निकल पाते हैं उन्हीं को रोकने के लिए हमें इसको नेगेटिव करना पड़ता है और सबसे जादा काइनेटिक एनरजी वाले उलेक्ट्रॉन के लिए ही स्टापिंग पोटेंशल हमको मिलती है तो इसके पीछे रास क्या है क्या कारण है कि हमें वर्याइटिस ऑफ काइनेटिक एनरजी मिलती है लेट सी तो इसको क्वेशन के रेफिर्यम कर लेते हैं वाए दू वी है रेंज ओफ काइनेटिक एनरजी फ्रॉम जीरो टू मैक्सिमम तो होता क्या है किसी भी मटीरियल में जब फोटॉन इंसीडेंट होता है तो यह फोटॉन क्या करता है यह एलेक्ट्रॉन मैं अंदर थोड़ा सा डीप में ले जाके बात करूँ स्ट्रक्चिर स्ट कर inhaler की बात करूं कि इतना मोटा है नहीं यह एंग्स्टॉम्श में होगी लेर इतनी कंपशी तेक्शम क्या होता हैए 10 पावर माइनिस 10 मीटर ठीक है atomic layer जो होती हूँ इतनी ही थिकने थिकनेस की होती है मैं उसकी बात कर रहा हूँ तो फोटन जब आता है तो एक electron उस फोटन की सारी energy absorb कर लेता है यानि कि energy कितनी है photon के पास h nu और electron के पास बेब energy कितनी हो गई है अरिक electron also has also has h nu यह energy एलेक्ट्रों के जब आती है तो से नेर्जी से दो काम करता है एक तो work function overcome करता है और फिर बाहर भी निकलता है इसी energy के दो सेके work function को overcome करा और किसी energy से बाहर निकलना बाहर निकलना लेकें बाहर निकलने उसे बहुत रास्तों से गुजरना होता है जैसे कि कभी इस electron से टकराता है कभी किसी bounded electron से टकराता है जो electron बहार नहीं निकल बहार है उनकी बात कर रहो है जो निकल गएवा अच्छी बात है तो lattice में ही काफी collisions होते हैं और इन collisions के दोरान वो अपनी कुछ हद तक energy lose कर चुका होता है फिर जाके वो बाहर में कलता है तो इस वज़े है कि अलग अलग प्रकार के energies होती है कुछ electrons क्या होते हैं जो बिल्कुल भी बिना collision के बाहर धर निकलाते हैं और ध्यान रखें जरूरी नहीं जितने photon आप गिराओगे उतने electron निकल भी जाएंगे बाहर क्योंकि काफी electrons कोलीजिन करते करते अंदर ही मर जाते हैं मतलब उनकी energy यूज ही नहीं हो पाती बाहर निकल के kinetic energy देने में तो अगर 100 photon भेज़ाओगे ज़रूरी नहीं पूरे 100 electron भी निकाल सके वह अपनी जगन से तो हट जाएगा और बिचार शाइद बाहर ना आपाए क्योंकि उस तकराएगा आसपास के electron and atom से तो यह जो kinetic energy होती है जो बिना किसी collision के बाहर निकलती है इसे बोलते हैं maximum kinetic energy ठीक है तो यह इसके बारे में बिस एक चार पांच लाइने लिख लेंगे और मार्मा थिवरी खताम हो जाएगा यह कि वाइडू भी हाब डिफेरेंट रेंजेस ऑफ कानेटिक एनजी लेटर सी when a continuous radiation beam continue continuous radiation beam of frequency h new greater than work function is incident on the metal surface the ejected the ejected electrons from the metal surface have their kinetic energies have their kinetic energy is distributed between 0 to k max okay so k max क्या है h new minus 5 as we know that so the distribution this distribution यह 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 कहिए of kinetic energy distribution of kinetic energy is because electrons which are ejected out which are ejected out from their position out from their position from their position may collide with some nearby electrons and lose some energy lose some energy lose some energy it also happens it also happens that few electrons die inside only due to losing all their energy inside due to losing inside all their energy sorry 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 it also happens it also happens that few electrons die inside only due to losing all their energies due to collision so this means that is quantum efficiency quantum efficiency quantum efficiency to the number of photons incident into hundred and one another thing that we have seen that h new work function and kinetic energy is used and kinetic energy what is h new minus work function now just metal we have talked about one layer atom topmost layer it is okay all the same topmost layer it is one place however different layers have different different value of phi because when you go inside electron and different atomic layers have different work functions different atomic layers have different work functions hence किनेतिक जी के री जुआ है तो अग अलग लेयर्स में अलग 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 फ़ॉंक्छन होता इसके वज़े से के अलग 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 अधिक आते ले की विछे और आज यह कॉन्ट काते लेगी इवन दो इम सेंडिगी तो इसके नहीं दो मुझेन सीजिर नोया विपका को यह out with thin energy